मैं नीचे चला आया। मैंने देखा कि अंकिता मैडम की कार लगी हुए है। उनके पास मर्सिडीज कार थी। मैंने कार धोने के लिए पाइप को नल में लगा लिया। उसके बाद में अंकिता मैडम की कार को साफ करने लगा। करीब दस मिनट बाद अंकिता मैडम नीचे आई। उन्होंने सलवार सूट पहना हुआ था, कान में दो सोने के झुमके लटक रहे थे और पैर में उन्होंने हील पहन रखे थे। वो कार के पास आई। अंकिता मैडम ने देखा कि मैंने कार को साफ कर दिया है। उन्होंने बोला, शाबाश अमित, तुमने अच्छे से कार साफ कर दिया है। जैसे ही अंकिता मैडम कार के पास आई, उनका पैर एक गड्ढे में फंस गया। यो चीखे और कार के सीट पे बैठ गई। शायद उन्हें मोच आ गई थी। उन्होंने बोला, ओह, ये गड्ढा यहाँ कैसे आ गया? लगता है मोच आ गई है। अमित जरा यहाँ आना और मेरी मदद करना। मैंने हील निकाल दिया, उन्हें शायद मोच आ गई थी। अंकिता मैडम ने बोला, अमित मेरे कमरे में जाना, वहाँ तुम्हें बाम मिलेगा, उससे लेते आना। मैं अंकिता मैडम के कमरे में गया और मोच को ठीक करने के लिए स्प्रे लेते आया। अंकिता मैडम ने बोला कि अमित मुझे ये लगा दो। मैंने स्प्रे को लगा दिया। अंकिता मैडम को शायद अब कुछ आराम लग रहा था, लेकिन वो कार नहीं चला पाती। उन्होंने अपने दोस्त को फोन लगाया। उनके दोस्त का नाम सोनल था, वो अंकिता मैडम की बेस्ट फ्रेंड थी। अंकिता मैडम ने सोनल मैडम को बोला, सोनल क्या तुम मेरे घर आ जाओगी? आज मैं कार नहीं चला पाऊंगी। सोनल मैडम ने अंकिता मैडम को बोला कि वो बस फाइव मिनट में पहुंच रही है। अंकिता मैडम कार के सीट पर बैठ गई। कुछ देर में सोनल मैडम वहां पे पहुंच गई। उन्होंने मुझे देखा। सोनल मैडम भी अंकिता मैडम की तरह बहुत ही अच्छी दिखती थी। वो कार के पास आ गई। उन्होंने पूछा, अंकिता तुम ठीक तो हो ना, ज्यादा चोट तो नहीं भाई? अंकिता मैडम ने बोला कि वो ठीक है, उनका पैर गड्ढे में चला गया था। अंकिता मैडम ने बोला कि लेट हो रहा है, हमको को चलना चाहिए। मैंने अंकिता मैडम के कार का गेट बंद कर दिया। सोनल मैडम कार ड्राइव करने वाली थी। सोनल मैडम भी अपना कार लेके आई थी। उनके पास भी कीमती कार थी। अंकिता मैडम ने बोला, अमित इस दूसरे कार को भी साफ कर देना, हम लोग दोपहर तक आ जाएंगे। रोशनी दीदी भी तब तक आ जाएगी।
तब तक घर का सारा काम खत्म कर लेना। फिर मैं घर के अंदर आ गया। रास्ते में सोनल मैडम ने पूछा कि अंकिता ये कौन था। अंकिता मैडम मुस्कुराए और बोली, रोशनी दीदी इसे लेके आई है, ये हमारे यहाँ काम करता है। सोनल मैडम ने पूछा कि रोशनी दीदी ने ये कैसे किया। अंकिता मैडम हंसी और बोली, तुम्हें तो पता ही है कि रोशनी दीदी कॉलेज की प्रिंसिपल है और वो कुछ भी कर सकती है। मैंने मुस्कान के कमरे से सफाई करना शुरू किया। मुस्कान का कमरा काफी गंदा था। कपड़े जमीन पे पड़े हुए थे, बेड भी नहीं बना हुआ था, कुछ खिलौने भी इधर उधर रखे हुए थे। मैंने कुछ देर में सब कुछ अच्छे से साफ करके सामान जगह पे रख दिया। उसके बाद मैं रोशनी मैडम के कमरे में गया। उनका कमरा काफी हद तक साफ या लेकिन उनके टू थ्री जोड़ी फुटवियर और कुछ कपड़े पड़े हुए थे। मैंने उन्हें साफ करके रख दिया और कपड़े को इकट्ठा कर लिया। अंत में मैं अंकिता मैडम के कमरे में घुसा। मैंने देखा कि रूम लगभग साफ था, फिर भी मैंने अलमारी को साफ करना शुरू किया। मैंने देखा कि अंकिता मैडम के कॉलेज के कुछ किताब और नोट्स है। मैंने थोड़ा अंदर ध्यान से देखा तो मुझे एक डंडा रखा हुआ दिखा। बिल्कुल नया लग रहा था। मैंने देखा उसके पैकेट पे कल की तारीख लिखा हुआ था। इसका मतलब अंकिता मैडम ने इसे कल ही मंगवाया था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, मैंने उससे वापस वही रख दिया। मैं सोच रहा था कि अंकिता मैडम ने इससे क्यों खरीदा। मुझे याद आया कि उन्होंने कहा था कि गलती करने पे सजा भी मिलेगा। मैंने फिर सारे कमरे अच्छे से साफ करके बंद कर दिए। फिर मैंने कपड़े धोना शुरू किया। बहुत ज़्यादा कपड़े जमा हो गए थे। मैंने अगले दो घंटे में उन्हें साफ करके सूखने डाल दिया। रोशनी मैडम ने मुझे कपड़े इस्त्री करने को बोला था। मैंने फिर एक एक करके सारे कपड़े भी इस्त्री कर दिए। दोपहर के ट्वेल्व बज गए थे। मुझे भूख लग गया था। तभी मुझे याद आया कि रोशनी मैडम ने जाते वक्त बोला था कि रसोई में मेरा नाश्ता रखा है, काम खत्म करके वो खा लेने। मैं रसोई में गया। मैंने देखा कि फर्श पर एक प्लेट रखा है और उसमें बासी खाना बचा हुआ था, सूखी रोटी थी और बची है कुछ सब्जी। मुझे गुस्सा आ रहा था कि इतना काम करने के बाद खाने में जो बच गया वो मुझे दे दिया। मैंने फिर भी किसी तरह से खाना खाया। अगला भाग 175 सब्सक्राइबर के बाद आएगा।